दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव है। विधानसभा चुनाव को लेकर तमाम तैयारियां राजनीतिक दलों की हो, चाहे प्रशासनिक हो और चाहे फिर उन लोगों की जो चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, पूरे शबाब पर हैं। इस सबके बीच में राजनीतिक विश्लेषक भी एक नज़र रखते हैं। नज़र ये होती है कि कौन सी सीट पर क्या हो रहा है, कौन से विधानसभा क्षेत्र में क्या हो सकता है, कौन से विधानसभा क्षेत्र का इतिहास क्या था और उसका भविष्य क्या होगा, वर्तमान की स्थिति क्या है। इन तमाम बातों को लेकर हम भी लगातार आपके बीच रहते हैं। आपको बताते हैं कि कौन से विधानसभा क्षेत्र में हरियाणा का कौन सा ऐसा क्षेत्र है कि वहां पर वहां के जो राजनीतिक हालात रहे, कौन सी पार्टी के अनुकूल रहे और किसके प्रतिकूल हुए। हम आपको लगातार बताते हैं कि अब यानी कि 2024 के विधानसभा चुनाव में वहां की राजनीतिक स्थिति क्या है। और इस सब को लेकर के हमने पिछले दिनों आपसे फरीदाबाद की बात की, फरीदाबाद एनआईटी की बात की, आपसे हमने हथीन विधानसभा क्षेत्र की बात की। आज मैं आपके साथ मौजूद हूं फरीदाबाद लोकसभा की एक प्रमुख विधानसभा सीट पृथला विधानसभा को लेकर के। prithla vidhan sabha seat मैंने आपको कई बार अपने वीडियोस में बताया कि जब से यह विधानसभा सीट अस्तित्व में आई, यहां पर कभी कमल नहीं खिला, यानी कि कभी यहां पर भाजपा का विधायक नहीं बना। 2024 में क्या यहां कमल की खेती हो सकती है और या फिर क्या पॉलिटिकली ये जमीन यानी कि पृथला की जमीन भाजपा के लिए बंजर रहेगी? क्या यहां पर कोई भारतीय जनता पार्टी का नेता चुन करके विधायक बन सकता है और या फिर यहां अब भी वही चलेगा जो हमेशा होता रहा? आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात जरूर बता दूं कि पृथला विधानसभा क्षेत्र से विधायक भले ही रहा हो, आगे बढ़ने से पहले आपको एक बात बता दूं कि पृथला विधानसभा क्षेत्र से विधायक भले ही कोई रहा हो, पार्टी कोई रही हो, किसी सिंबल पर कोई नेता चुनाव जीता हो, लेकिन सरकार के अंदर उसकी हमेशा से भागीदारी रही। prithla vidhan sabha seat 2009 के चुनाव में पहली बार अस्तित्व में आई। 2007 में जो परिसीमन हुआ उसके अंदर पृथला विधानसभा का उदय हुआ और 2009 में पहला चुनाव हुआ। 2009 में जो पहला चुनाव हुआ उस चुनाव के अंदर यहां से विधायक बने कांग्रेस के नेता raghubir singh tewatia. raghuvir singh tewatia ने उस चुनाव में यानी कि 2009 के पहले चुनाव में raghuvir singh tewatia से चुनाव हारे पंडित tek chand sharma. पंडित tek chand sharma चुनाव लड़ रहे थे बहुजन समाज पार्टी के टिकट पर, बसपा से कैंडिडेट थे और दूसरे स्थान पर रहे थे tek chand sharma. तीसरे स्थान पर उस चुनाव में यानी कि 2009 में यहां पर रही थी भारतीय जनता पार्टी, nayan pal rawat.
raghuvir singh tewatia कांग्रेस से विधायक बने और raghuvir singh tewatia कांग्रेस से विधायक बनने के बाद में, क्योंकि 2009 में कांग्रेस की सरकार बनी तो पृथला की भागीदारी सत्ताधारी दल के अंदर शुरू हो गई। चुनाव 2014 का आ गया। 2014 के विधानसभा चुनाव के अंदर एक बार फिर आमने सामने थे तीनों वही चेहरे, raghuvir singh tewatia, nayan pal rawat और tek chand sharma. 2009 में चुनाव जीतने वाले raghuvir singh tewatia 2014 में तीसरे स्थान पर आ गए और 2014 में दूसरे स्थान पर रहने वाले tek chand sharma, जो हाथी पे यानी कि बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट थे, वो चुनाव जीत गए। tek chand sharma विधायक बन गए 2014 में। और जो 2014 के चुनाव में जो 2009 में तीसरे स्थान पर थे nayan pal rawat, वो दूसरे स्थान पर आ गए। और raghuvir singh tewatia इस चुनाव में 2014 के विधानसभा चुनाव में हार गए और तीसरे स्थान पर पहुंच गए। tek chand sharma विधायक तो बने बहुजन समाज पार्टी से, नीला झंडा हाथी निशान पर बैठ करके वो चंडीगढ़ तक पहुंचे, लेकिन चंडीगढ़ पहुंचने के बाद वो भगवा रंग में रंग गए, यानी कि विधायक बनने के बाद उनका जो रंग था वो नीला रंग उतर गया और उन पर भगवा चढ़ गया। tek chand sharma बन गए भाजपा के समर्थक। विधायक तो बहुजन समाज पार्टी के थे टेक्निकली, लेकिन समर्थन दिया मनोहर लाल पार्ट 1 की सरकार को और 5 साल लगातार समर्थन देते रहे। चुनाव आ गया 2019 का। tek chand sharma को उम्मीद थी कि उनकी जो वफादारी है, उन्होंने जो समर्थन दिया उसका पारितोषिक मिलेगा, लेकिन वो नहीं हुआ। tek chand sharma ने बहुजन समाज पार्टी छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की, लेकिन बीजेपी ने tek chand sharma पर भरोसा नहीं जताया, उनको टिकट नहीं दिया विधानसभा का। एक दूसरे नेता थे nayan pal rawat, 2009 और 2014 में जिनको टिकट दिया था भारतीय जनता पार्टी ने, 2019 के चुनाव में उनको भी भाजपा आला कमान ने ना कर दिया, मना कर दिया, भाई आपको टिकट नहीं दे रहे। और बीजेपी ने टिकट दिया इस चुनाव में, यानी कि 2019 के चुनाव में सोहनपाल छोकर को, राजपूत नेता हैं सोहनपाल छोकर को टिकट देकर के मैदान में उतार दिया। चुनाव शुरू हो गया। raghuvir singh tewatia अब भी कांग्रेस के कैंडिडेट थे और tek chand sharma ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया, चुनाव मैदान में नहीं उतरे, क्योंकि भाजपा ने टिकट नहीं दिया, भाजपा में थे और इसलिए भाजपा में ही रहे, चुनाव लड़ा नहीं। 2019 के चुनाव में raghuvir singh tewatia फिर हार गए और nayan pal rawat इंडिपेंडेंट चुनाव जीत गए। nayan pal rawat ने लगभग 16-17 हजार के आसपास वोटों से चुनाव हरा दिया raghuvir singh tewatia को, और भाजपा के जो कैंडिडेट थे सोहनपाल छोकर, वो पहुंच गए तीसरे स्थान पर।
अब 2024 में क्या, अब 2024 की तैयारी है। मैं आपको बताता चलूं कि 2024 का जो अभी हाल ही में लोकसभा का चुनाव हुआ, इस लोकसभा चुनाव में पृथला विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी पिछड़ गई थी। लगभग 7,000-7,500 वोट से भाजपा कैंडिडेट कृष्णपाल गुर्जर हार गए थे और महेंद्र प्रताप चुनाव जीत गए थे। उस जीत का सेहरा बंधा पृथला विधानसभा में। हालांकि महेंद्र प्रताप सांसद तो नहीं बन पाए, लेकिन पृथला की जीत का सेहरा बंधा raghubir singh tewatia के सर। 4 जून को परिणाम आया था लोकसभा का, जिसमें कि पृथला विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी पिछड़ी, कांग्रेस आगे चली गई। और अब 4 जून के बाद 5 अक्टूबर, यानी कि लगभग 5 महीने बाद, 4 महीने बाद, जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, सही 4 महीने और एक दिन बाद हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए मतदान होना है। 5 अक्टूबर को हरियाणा में वोटिंग होगी। अब हरियाणा के विधानसभा चुनाव के लिए पृथला का हाल क्या है? अगर मैं आपसे बात करूं कांग्रेस की, मैंने आपको एक वीडियो शेयर किया था और आपसे कहा था ये 3 दिग्गज nayan pal rawat, tek chand sharma और raghubir singh tewatia आपको फिर से चुनाव मैदान में इकट्ठे दिख सकते हैं आमने सामने। खैर, अब 2024 के लिए आप अगर ये मान करके चलें कि कांग्रेस पार्टी से raghubir singh tewatia का जो नाम चल रहा है, अगर कोई टेक्निकल बात ना आई तो लगभग कंफर्म है, raghubir singh tewatia सबसे आगे हैं आज भी सर्वे के आधार पर भी। हालांकि एक बात चल रही है वहां पर 2 बार चुनाव हारने की बात, लेकिन मैंने कई बार आपसे कहा है कि ये कोई अटल सत्य नहीं है, कोई सार्वभौमिक सत्य वाली बात नहीं है, ना ही पार्टी का कोई ऐसा एजेंडा पारित हो गया। ये तो एक सिस्टमेटिकली बात है कि जो व्यक्ति चुनाव अगर हार रहा है और वो कमजोर है तो फिर उसको टिकट ना दी जाए। लेकिन अब raghubir singh tewatia कमजोर नहीं है। सर्वे बताते हैं कि raghubir singh tewatia बहुत मजबूत कैंडिडेट हैं कांग्रेस के लिए। तो raghubir singh tewatia तो कांग्रेस से आप लगभग फाइनल मान करके चलें। अब बात आई भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी से टिकट मांगने वाले लोगों में जो नाम है वो सबसे पहले तो जो निवर्तमान विधायक हैं, जो आजकल के विधायक हैं, इंडिपेंडेंट चुन करके जिन्होंने भाजपा को सहयोग दिया, nayan pal rawat, वो भाजपा की टिकट चाहते थे, लेकिन पार्टी उनको लगभग ना कह रही है। अभी तक राजनीतिक हवाएं कह रही हैं कि उनकी तरफ पार्टी का ध्यान नहीं है। अगले कैंडिडेट यहाँ पर हैं tek chand sharma, पूर्व विधायक, 2014 के चुनाव में जीतने वाले विधायक tek chand sharma. tek chand sharma के लिए भी पार्टी की तरफ से अभी जो संकेत आ रहे हैं वो पूरी तरह सकारात्मक नहीं है। और इस सबको देखते हुए ही tek chand sharma ने अभी रविवार को, यानी कि कल ही, एक अपनी कार्यकर्ताओं की बड़ी पंचायत की और कहा जनता जनार्दन का आदेश है उनसे चुनाव लड़ने का।
तो दूसरे कैंडिडेट हुए tek chand sharma. तीसरे कैंडिडेट आपको बता दूं कि इन दोनों के लिए जिनके लिए बीजेपी से सकारात्मक संदेश नहीं है, लेकिन तीसरे कैंडिडेट हैं जो टिकट चाह रहे हैं, उनके लिए पार्टी की तरफ से सकारात्मक संदेश आ रहा है। वो हैं दीपक डागर, जाजरू गांव के। दीपक डागर के लिए अभी पिछले दिनों जब 29 तारीख को भाजपा की CWC की CEC की यानी कि सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें दीपक डागर का नाम छन कर निकलकर सामने आया। अगर दीपक डागर को टिकट मिलता है तो फिर क्या होगा, लेकिन पहले ये जरूर बताऊं कि जो नाम नहीं है भाजपा की टिकट चाहने वालों में यहाँ पर चौथा प्रमुख नाम है, वो है कुलबीर देशवाल। पलवल जिला परिषद के सदस्य हैं और इससे पहले वो ललपुरा गांव के सरपंच थे। कुलबीर देशवाल को भी भाजपा की ना है। आपको बताता चलूं, nayan pal rawat निर्दलीय चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, tek chand sharma निर्दलीय चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। दीपक डागर को अगर टिकट मिल रहा है तो वो टिकट पर चुनाव लड़ लेंगे। कुलबीर देशवाल को टिकट की ना हुई है तो कुलबीर देशवाल चुनाव की तैयारी कर रहे हैं, उनका चुनाव लड़ना लगभग तय है। उसके बाद में नाम आ जाते हैं कई और, बलदेव सिंह अलावलपुर का नाम आ जाता है उसके बाद में। उसके बाद अगर आप अगला नाम चलें तो फिर वहां पर बिजेंद्र नेहरा का नाम आ जाता है, फिर आगे चलें तो धर्म चौधरी का नाम आ जाता है, और भी कई कैंडिडेट हैं। लेकिन ये चार कैंडिडेट के बारे में कहा जा रहा है कि ये चुनाव लड़ेंगे। दीपक डागर को अगर टिकट मिलता है तो फिर आप ये मान करके चलें कि tek chand sharma भी चुनाव मैदान में होंगे, nayan pal rawat भी मैदान में होंगे और कुलवीर देशवाल भी चुनाव मैदान में होंगे। और अगर ये चारों नेता चुनाव लड़ेंगे तो फिर क्या होगा? चारों के पास जो वोट शेयर मिलना है वो बीजेपी फॉलोइंग वाला वोट शेयर है। तो इस स्थिति में भारतीय जनता पार्टी के लिए संकट का सामना करना पड़ सकता है। और संकट कौन सा? संकट वही 3 बार चुनाव हारने वाला संकट। इस चुनाव में वैसे भी भारतीय जनता पार्टी के लिए एंटी इनकम्बेंसी ज़्यादा है। अगर ऐसे एंटी इनकम्बेंसी में और पार्टी के चार चार नेता चुनाव मैदान में अगर दिख गए अलग अलग सिंबल पर भी, तो उसका हशर क्या होगा? परिणाम आप भी जरूर बताएं कि क्या इस स्थिति में पृथला में कमल खिल सकता है, या आपको क्या लगता है कि prithla vidhan sabha क्षेत्र से 2024 के चुनाव में कौन चुनाव जीत सकता है, विधायक कौन बन सकता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।